मोदी सरनेम मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में एक रोचक वाकया सामने आ गया। दरअसल जस्टिस बी आर गवई ने सुनवाई के दौरान बताया कि उनके पिता और भाई कांग्रेस से जुड़े हैं तो वह इस केस से खुद को अलग कर सकते हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के मोदी सरनेम मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान एक बड़ा रोचक वाकया देखने को मिला। दरअसल इस मामले की सुनवाई जस्टिस बी आर गवई की बेंच में थी, पर इस सुनवाई के दौरान जो जानकारी उन्होंने दी वह चौंकाने वाली थी। जस्टिस गवई ने खुलासा किया कि उनके पिता कांग्रेस पार्टी से जुड़े रहे हैं, जबकि उनके भाई अभी भी पार्टी के सक्रिय सदस्य हैं। उन्होंने कहा, मेरे पिता कांग्रेस से जुड़े रहे, हालांकि वह पार्टी के सदस्य नहीं थे, लेकिन उनके साथ जुड़े थे। मिस्टर सिंघवी, अभिषेक मनु सिंघवी, आप भी कांग्रेस के साथ 40 साल से जुड़े हैं। मेरा भाई अभी भी राजनीति में है और वो कांग्रेस से जुड़ा है। कृपया आप लोग बताएं कि क्या मुझे इस केस की सुनवाई करनी चाहिए। हालांकि जब गवई ने इस बारे में जानकारी दी तो दोनों पक्ष ने उनके सुनवाई करने को लेकर कोई आपत्ति नहीं जताई। जस्टिस गवई के साथ जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा भी इस मामले की सुनवाई कर रहे थे। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में सुनवाई शुरू करते हुए मामले के पक्षकार पूर्णेश मोदी और गुजरात सरकार को नोटिस जारी किया। मामले की अगली सुनवाई अब 4 अगस्त को होगी। दरअसल राहुल गांधी ने सूरत कोर्ट के उनके दो साल की सजा पर रोक लगाने की अपील के साथ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। गुजरात हाईकोर्ट में राहुल गांधी ने अपनी सजा पर रोक लगाने के लिए अर्जी दाखिल की थी, लेकिन पिछले हफ्ते यानी 7 जुलाई को गुजरात हाईकोर्ट ने राहुल गांधी की सजा पर स्टे लगाने से इनकार कर दिया था। उन्होंने सूरत की सेशन कोर्ट के फैसले को सही ठहराते हुए कहा कि सजा पर रोक नहीं लगा सकते, उनके खिलाफ पहले से मानहानि के कई मामले चल रहे हैं। अब राहुल इसी फैसले को चुनौती देने सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट भी उनकी सजा को बरकरार रखता है तो ऐसे में राहुल 2024 का चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। इसी के साथ अगले छह साल तक वह अयोग्य ही घोषित रह जाएंगे। क्या कहना है आपका इस खबर पर, जरूर बताएं। धन्यवाद। जय हिंद।